हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं अपना favourite YouTube channel Amit sir Chakiya. एक बार पुनः मैं आप सबके लिए लेकर आया हूं बिहार बोर्ड ट्वेल्थ की रेनबो पार्ट टू का बहुत ही महत्वपूर्ण चैप्टर का समरी, जो बार बार एग्जाम में पूछ देता है, बार बार फाइनल एग्जाम में पूछ देता है, जिसका टाइटल है I have a dream. दोस्तों मैं बता दूं कि I have a dream एक स्पीच है, ये कोई चैप्टर नहीं है, ये कोई आ, मतलब मैं कह दूं कि ये कोई स्टोरी नहीं है, कोई पोएम नहीं है, ये, ये क्या है, ये स्पीच है जिसको Martin Luther King Jr ने दिया था। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप जल्द से जल्द लाइक और सब्सक्राइब कर ले, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे समय समय पर आपको आगे की वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो दोस्तों मैंने बताया कि I have a dream क्या है, कि यह एक स्पीच है जिसको Martin Luther King Jr ने दिया था और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से। तो चलिए हम लोग चैप्टर में आते हैं। दिया हुआ है कि I have a dream is a didactic speech delivered by Martin Luther King Jr on the steps of the Lincoln Memorial in Washington in 1963। मतलब I have a dream एक शिक्षाप्रद भाषण है जिसको उन्नीस सौ तिरसठ में वाशिंगटन में लिंकन मेमोरियल के सीढ़ियों पर Martin Luther King Jr के द्वारा दिया गया था। लिंकन मेमोरियल है, लिंकन अब्राहम लिंकन की याद में एक स्मारक बना था वाशिंगटन में, उसी के सीढ़ियों पे वे भाषण दे रहे हैं। He was a great leader of the Negro, और वे मतलब नेग्रो जाति के एक बहुत ही महान नेता थे। कौन? Martin Luther King Jr. On the occasion he pays tribute to Abraham Lincoln who signed the Emancipation Proclamation. और इस अवसर पे वे अब्राहम लिंकन को श्रद्धांजलि भी अर्पित करते हैं जिन्होंने आज़ादी की घोषणा पत्र पे हस्ताक्षर किया था। नेग्रो जाति के लोगों की आज़ादी की घोषणा पत्र पे अब्राहम लिंकन ने हस्ताक्षर किया था, उनको श्रद्धांजलि अर्पित करते हैं। अब देखिए क्या होता है। This judgment came as a great hope to millions of Negro slaves who were no better than beasts. अब यहाँ समझिए कि यह निर्णय, आज़ादी की घोषणा पत्र पे हस्ताक्षर वाला निर्णय, came as a great hope to millions of Negro slaves, यह लाखों नेग्रो गुलामों के लिए एक आशा की किरण के तौर पे आई थी, एक महान आशा के रूप में आई थी। Who were no better than beast, मतलब जो जानवरों से बदतर जीवन जी रहे थे, जो जानवरों से भी खराब जीवन जी रहे थे। He points out that one century has passed but Negroes are still facing segregation and discrimination. और वे आगे बताते हैं कि सौ साल बीत गए हैं लेकिन उसके बावजूद जो है नेग्रो जाति के लोग अलगाववाद और भेदभाव का सामना कर रहे हैं। सेग्रीगेशन मतलब अलगाववाद और डिस्क्रिमिनेशन मतलब भेदभाव। They are languishing in poverty too, और वे लोग गरीबी में भी जीवन यापन करने पे विवश हो रहे हैं। वे लोग गरीबी में भी जीवन यापन करने पे विवश हो रहे हैं। He further says that the time is running out. वे आगे बताते हैं कि समय बीत रहा है, समय बीत रहा है। America must remove racial injustice, इसीलिए अमेरिका को अवश्य जातीय अन्याय, जातीय अत्याचार को खत्म कर देना चाहिए, हटा देना चाहिए। It must bring equality between the black and the white, और इससे अवश्य जो है काले और गोरे लोगों के लोगों के बीच में समानता की भावना लाना चाहिए, समान जो है विचारधारा लाना चाहिए। He wants that any delay may prove fatal and shake the foundation of the country. और वे चेतावनी भी देते हैं कि अगर इसमें अब देरी हुआ तो यह खतरनाक या घातक साबित हो सकता है और देश के आधार को, नींव को, स्तंभ को हिला सकता है, देश के आधार को, नींव को हिला सकता है। He is quick to add that no bad means should be used to attain freedom. देखिए कितने बड़े वक्ता थे, कितने बड़े नेता थे, वे तुरंत, he is quick to add मतलब वे तुरंत जो है अपनी बात में कुछ और बात जोड़ते हैं। क्या जोड़ते हैं? That no bad means should be used to attain freedom, कि कोई भी गलत जो है तौर तरीके, कोई भी गलत जो है मीडियम जो है, कोई भी गलत जो है तरीका नहीं अपनाया जाना चाहिए आज़ादी प्राप्त करने के लिए, कि नहीं, मतलब साफ सुथरा आंदोलन होना चाहिए। He calls upon the audience to conduct their struggle in dignified and disciplined manner. और वह जो है अपने श्रोताओं को, अपने मतलब आज़ादी की लड़ाई लड़ने वाले लोगों को आह्वान करते हैं कि वे अपने संघर्ष को मतलब एक मर्यादित और अनुशासित तरीके से जो है जारी रखेंगे, मर्यादित और अनुशासित तरीके से जारी रखेंगे। It should be free from bitterness and hatred. यह कड़वाहट और नफरत से मुक्त होना चाहिए, आंदोलन कड़वाहट और नफरत से मुक्त होना चाहिए। He again says that the Negro will never be satisfied until they get their freedom and justice. और वह पुनः कहते हैं कि नेग्रो जाति के लोग तब तक संतुष्ट नहीं होंगे जब तक उन्हें आज़ादी और इंसाफ नहीं मिल जाता है। He then talks about his dream that is deeply rooted with the dreams of his country. और तब जाकर जो है वो अपने सपनों का वर्णन करते हैं, सपनों का बात करते हैं जो अमेरिका के सपनों से, उनके देश के सपनों से गहराई से जुड़ा हुआ है। He is sure that his dream that all men are created equal will be realised. और वह इस बात से आश्वस्त है कि उनका सपना कि सभी लोगों को एक समान बनाया गया है, एक दिन अनुभव किया जाएगा। His dream is that man will be judged by his work and character, not by his colour. और उनका सपना यह है कि इंसान को जो है मतलब उसके काम के द्वारा, उसके चरित्र के द्वारा पहचान किया जाएगा, उसके मतलब रंगों के आधार पर नहीं। Finally he hopes that such freedom will come true into every nook and corner of America where the black and the white will live together in atmosphere of brotherhood. और अंततः वह उम्मीद करते हैं, आशा करते हैं कि ऐसी आज़ादी जो है अमेरिका के कोने कोने में एक दिन आ जाएगी, जहाँ पे काले लोग और गोरे लोग जो है भाईचारे के वातावरण में रहेंगे। The present piece of speech is an excellent example of oratorical skill. और इस वजह से ये जो प्रस्तुत भाषण है यह मतलब भाषण विद्वता की चतुराई की एक बहुत ही सुंदर उदाहरण है। भाषण विद्वता की चतुराई की ये बहुत ही सुंदर उदाहरण है। तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों ये बहुत ही बेहतर समझ में आया होगा, आप इसको याद कर लेंगे और ये एग्जाम में बहुत ही इम्पोर्टेंट है। धन्यवाद।